टेंथ के बाद आपने साइंस और बायोलॉजी चूज़ किया।
सुना था कि फ़िज़िक्स टफ होता है और
ये आपका बेसिक एक टाइम टेबल मॉर्निंग से लेकर रात तक का क्या रहता
शुरुआत में तो स्कोर्स इतने नहीं आते थे।
है? स्कूल की टेस्ट में नहीं स्कोर कर पा रहे तो इंडिया में तो कैसे कर पाएगा?
मैं सोशल मीडिया प्लेटफ़ॉर्म्स पे इतनी एक्टिव नहीं थी।
जिसको वाई पता होता है ना, वो अपने आप हाउ का पता लगा ही लेता। नमस्ते दोस्तों, आज के इस पॉडकास्ट में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत। आज का ये पॉडकास्ट थोड़ा इंटरेस्टिंग इसलिए होने वाला है क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट का जो एक ड्रीम होता है नीट को लेकर कि मुझे डॉक्टर बनना है, तो आज हम जो स्टूडेंट के साथ डिस्कशन करने वाले हैं, नीट में एक ऐसा अचीवमेंट जो बहुत सारे स्टूडेंट का कहीं ना कहीं ड्रीम होता है, लेकिन अचीव बहुत कम कर पाते हैं। जी हाँ दोस्तों, 720 में से 715, मतलब एक ही क्वेश्चन रॉन्ग अटेम्प्ट करना, 715 का स्कोर। और रिसेंटली जो नीट का रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है उनमें ऑल इंडिया जनरल कैटेगरी की अगर हम बात करें, ऑल इंडिया रैंक की, तो 92 रैंक है। और EWS कैटेगरी की अगर हम बात करें तो ऑल इंडिया सेवेंथ रैंक जिसका है वो भूमिका जी से हम आज डिस्कस करने वाले हैं। तो ज़्यादा बात न करते हुए हम बहुत सारे ऐसे टॉपिक है जो आज के इस पॉडकास्ट में कवर करने वाले हैं, जैसे कि टाइम टेबल कैसे बनाए, गोल को अचीव कैसे करें, अटेम्प्ट की प्रैक्टिस कैसे करें, कितनी प्रिपरेशन करें, कि ओवरऑल इलेवंथ और ट्वेल्थ को साथ में लेकर कैसे चले, अलग-अलग सब्जेक्ट को कैसे प्रायोरिटाइज करें, ये सारी डिटेल हम आज की इस पॉडकास्ट में कवर करने वाले हैं। तो इस पॉडकास्ट को एंड तक जरूर आप देखिए, थोड़ा लंबा होने वाला है क्योंकि हम बहुत डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं ताकि हर एक स्टूडेंट को एक एक्सेस मिल सके। तो आइए दोस्तों, डिस्कशन की शुरुआत करते हैं भूमिका जी के साथ। भूमिका जी, आपका हार्दिक स्वागत है हमारे इस प्लेटफॉर्म में।
Thank you.
और बहुत सारे स्टूडेंट अभी आपको ये देख रहे हैं और अपने मन में कहीं चल रहे क्वेश्चन का आंसर आपसे ढूंढने का प्रयास करते हैं, आपके जवाबों से ढूंढने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले एक आपका थोड़ा बेसिक इंट्रोडक्शन अगर भूमिका जी आप शेयर करें तो आप क्या कहें?
अ, मेरा नाम Bhumika Shekhawat है। मेरे फादर का नाम मिस्टर कृष्ण सिंह शेखावत है। वो एक टेक्सटाइल कंपनी में सर्विस करते हैं और मेरी मदर एक स्पेशल एजुकेटर है।
राइट। और अगर बात करें ये सफ़र की, तो आपका ये जो स्कोर आया है, ये सफ़र की शुरुआत कहाँ से हुई? मतलब एक डॉक्टर बनना है, ये ड्रीम कब से बना और ये सफ़र की शुरुआत कब हुई?
सिक्स सेवेंथ में मैंने सोचा था कि मुझे बायोलॉजी लेना है as a subject in eleventh.
okay,
फिर मैंने टेंथ में सोचा कि मैं NEET अटैम्प्ट करूँगी और डॉक्टर बनूँगी।
राइट। टेंथ में आपका क्या स्कोर था?
टेंथ में 98.2 परसेंट।
तो टेंथ में भी भूमिका जी Topper थी, ट्वेल्थ बोर्ड में भी Topper है और साथ में नीट में भी Topper है। भूमिका जी, जब आपने ये सोचा कि मुझे डॉक्टर बनना है तो टेंथ के बाद आपने साइंस और बायोलॉजी चूज़ किया। शुरुआत में आपने क्या गोल बनाया था जब इलेवेंथ साइंस की शुरुआत हुई? क्योंकि अभी मेजोरिटी न्यू एकेडमिक ईयर शुरू हो रहे हैं तो बहुत सारे स्टूडेंट कहीं कनेक्ट कर पाएंगे, तो आपका शुरुआत से क्या गोल था?
इलेवेंथ साइंस लिया था तो तब ऐसा मतलब सुना था कि फ़िज़िक्स टफ होता है और फ़िज़िक्स पे ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत पड़ती है।
राइट,
तो मेरा बेसिक गोल था कि मुझे एक भी सब्जेक्ट को पीछे नहीं छोड़ना है, फ़िज़िक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी सबको साथ में करना है और सबको अच्छे से करना है।
यस,
तो स्टार्टिंग गोल यही था कि सबको इक्वली टाइम दूँ और इक्वली सबको प्रिपेयर करूँ और बैकलॉग ना हो, सब टीचर्स के साथ कवर हो जाए कुछ साथ।
राइट। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि भूमिका जी सीबीएसई बोर्ड से है और सूरत से है। सूरत में वशिष्ठ विद्यालय आपने नाम सुना होगा, आ, बहुत बड़ा कैंपस है। वो कैंपस से आज भूमिका जी ने ये अचीवमेंट प्राप्त किया है और हम डिस्कशन कर रहे हैं भूमिका जी के साथ। भूमिका जी, मुझे 715 आपने जो अचीव किए, तो आपका नीट को लेकर क्या गोल था और क्या शुरुआत में एक टारगेट आपने क्या बनाया था?
शुरुआत में तो स्कोर्स इतने नहीं आते थे अच्छे, यूजुअली शुरुआत में तो ऐसा था कि 600 अप तो लाना ही है, ये बेसिक चीज़ थी।
राइट।
फिर धीरे धीरे करके 650 up and then 700 up.
धीरे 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 बढ़ते गए स्कोर तो होता है। राइट। और साथ में जब शुरू हुआ, एक एक चैप्टर चलते हैं तो बहुत ईजी लगता है कि नहीं यार ये तो इतना टफ नहीं, लेकिन जैसे ही अलग अलग चैप्टर का कॉम्बिनेशन, अलग अलग सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन होती है तो यात्रा धीरे धीरे टफ लगने लगती है। तो आपने क्या महसूस किया और उसको आपने कैसे मैनेज किया?
शुरुआत में तो सब टीचर्स भी स्लोली पढ़ाते हैं और हमारा कोर्स भी स्लोली चलता है, तो आराम आराम से हम कवर कर पाते हैं।
राइट।
फिर बाद में क्या होता है, टफ चैप्टर्स भी बाद में आते हैं और स्पीड भी बाद में ही बढ़ती है।
स्पीड में दोनों एक साथ होता है।
हाँ, दोनों एक साथ होता है, तो उसको हमको कवर करना बहुत इम्पोर्टेंट होता है।
राइट। यस।
तो हम उस समय तो सब कुछ नहीं कर पाते हैं साथ में कि सब कुछ हो जाए, ऐसा नहीं होता, पर आपको बेसिक चीज़ और कवर एकदम कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाना चाहिए, वही आपका उस समय का फोकस होना चाहिए।
राइट। और कॉन्सेप्ट ये जो क्लियर करने होते हैं, कभी कभार स्कूल में एक आध टॉपिक अगर मुझे अच्छी तरीके से नहीं समझ में आया तो स्टूडेंट अपने हिसाब से आप खुद वो क्लियर करने के लिए आपका बेसिक एक टाइम टेबल मॉर्निंग से लेकर रात तक का क्या रहता था शुरुआत?
अ, शुरुआत में तो जैसे स्कूल से आते थे, फिर थोड़ी देर रेस्ट करके खुद से पढ़ने की कोशिश करते थे। यूजुअली डाउट्स रहते नहीं थे, पर डाउट्स रहते थे जैसे उस दिन तो अगले दिन उसको कवर करते थे, अगले दिन उसको पूछ लेते थे टीचर से।
राइट। और दिन में अगर देखने जाए तो कितने घंटों की आपकी मेहनत होती होगी?
8 to 9
Eight to nine hour, right. और स्कूल और ये प्रैक्टिस का टाइम निकाल के टोटल आप जो डेडिकेटेड स्टडी करते थे वो eight to nine hour, self study eight to nine.
self study 8 to 9 hours.
Bhumika ji, कहीं ऐसा हुआ कि आपने शुरुआत में जो गोल बनाया, धीरे धीरे आप मेहनत करने लगे, प्रैक्टिस करने लगे, जब स्कूल की वीकली मंथली जो टेस्ट होती है उनमें जब हमारा मनचाहा स्कोर नहीं निकलता तो कहीं हताश हो जाते हैं, थोड़े मायूस हो जाते हैं, या बैक ऑफ माइंड में ये थॉट चलने लगते हैं कि यार ये अभी स्कूल में नहीं हो रहा तो नीट में तो कैसे होगा, राइट।
हाँ।
तो ये थॉट प्रोसेस को आप कैसे मैनेज करते थे और क्या चल रहा था? क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट के दिमाग में यही क्वेश्चन चल रहा है कि यार हम स्कूल की टेस्ट में नहीं स्कोर कर पा रहे तो इंडिया में तो कैसे कर पाएंगे?
यूजुअली ये सबके साथ होता है। मैंने जिन जिन से बात की है, जिनको मिला, जिनको मिली हूँ मैं, उन सबके साथ ऐसा होता है।
यस।
मेरे साथ ट्वेल्थ की स्टार्टिंग में हुआ था, मेरे मेरे स्कोर्स बहुत लो आते थे, तो उस समय ऑफ कोर्स अच्छा नहीं लगता था, पर मेन फोकस उस समय होना चाहिए कि आपने जो गलतियाँ की है उनको आप रिपीट ना करो, उनको अच्छे से समझ लेना चाहिए, उनको नोट कर लेना चाहिए, ताकि वही गलतियाँ रिपीट ना हो और फिर धीरे धीरे बढ़ जाता है स्कोर।
राइट। धीरे धीरे। तो पॉइंट ये है दोस्तों कि अभी न्यू एकेडमिक ईयर शुरू हुआ है, तो अभी अगर आपके स्कोर इतने अच्छे नहीं आ रहे तो कोई ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन भूमिका जी ने एक बहुत अच्छी बात बताई कि आप अपने आप का एनालिसिस करें, आप खुद देखें जाके और क्या कमी रह जाती है हर बार प्रिपरेशन में, वो खुद आप नोटिस करें और तब जाकर आप एक अच्छा स्कोर कहीं ना कहीं वो मुकाम हासिल करें। खास करके ये जो डिस्ट्रैक्शन की दुनिया है, और अभी तो और इनमें भी इलेवेंथ में जो एक एज बनती है इलेवेंथ ट्वेल्थ में, तो एक ग्रुप सर्कल, एक फ्रेंड सर्कल, ये सोशल मीडिया, तो आपने सबको कैसे मैनेज किया? आप कैसे दूर रहे और कैसे इन्वॉल्व रहकर भी दूर रहे?
अ, मैं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे इतनी एक्टिव नहीं थी, मैं बस Whatsapp पे थी, Instagram, स्नैपचैट, Facebook इन सब पे नहीं थी और ना मेरा फ्रेंड सर्कल इतना बड़ा था कि मैं करूँ क्योंकि आपका गोल कुछ और है, फिर आप डिस्ट्रैक्ट हो तो ये अच्छी बात
यस। और गोल हर वक्त आपको याद रहे उसलिए आप क्या करते थे? कहीं लिख के रखा था या स्टडी टेबल के आसपास या मोबाइल में? कभी कभार बच्चे कुछ करते हैं, ऐसी टेक्निक यूज करते हैं, तो आप हर वक्त गोल को याद रख पाए उसलिए क्या करते थे?
ऐसा तो नहीं बट यूजुअली फ्रीक्वेंटली टेस्ट देते थे, फिर कभी-कभार स्कोर लो आ जाता था, तो वो याद रहता ही था कि हमको अच्छा करना ही है।
राइट।
अपने पेरेंट्स की तरफ देखते थे तब भी होता था कि ये हमसे इतना एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो हमको अच्छा करना चाहिए।
यस। ज़्यादातर दोस्तों कभी कभार ये होता है कि जिसको वाई पता होता है ना, वो अपने आप हाउ का पता लगा ही लेता है। जब पेरेंट्स की बात हो या एक खुद डिसाइड ही किया कि मुझे यही राह पे चलना है, मुझे यही मुकाम हासिल करना है, तो ये छोटे बड़े डिस्ट्रैक्शन आपको बीच में रोक नहीं सकते। और जो स्टूडेंट को कहीं ना कहीं डिस्ट्रैक्शन हो रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपका वाई आप आइडेंटिफाई कीजिए, उसके ऊपर काम करेंगे तो शायद ये आ, सारे सॉल्यूशन निकल के आ जाएंगे। खास करके अगर हम देखने जाए तो सब्जेक्ट वाइज आपकी क्या स्ट्रेटजी रही? जैसे कि फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी, अगर हम सब्जेक्ट वाइज बात करें, और बायोलॉजी स्टूडेंट को ज़्यादातर फिजिक्स में और न्यूमेरिकल पार्ट में थोड़ी डिफिकल्टी रहती है क्योंकि मैथ्स तो थोड़ा पार्ट रहता है, तो आप सब्जेक्ट वाइज अगर प्रिपरेशन की बात करें तो क्या करें?
सबसे पहले बायोलॉजी में अ, जैसे हमने नोट्स बनाए तो नोट्स को रिवाइज़ किया और एनसीईआरटी मेन होती है कि एनसीईआरटी मैंने तो 7 से 8 बार पढ़ी थी बायोलॉजी की एनसीईआरटी।
राइट।
तो एनसीईआरटी पढ़ना मेन होता है, आप अपने पॉइंट्स हाईलाइट कीजिए उसमें और जो चैप्टर्स कुछ चैप्टर्स सपोज टफ होते हैं या फिर उनको रिवाइज़ करना मुश्किल होता है तो उनके शॉर्ट नोट्स बनाए थे, तो वो शॉर्ट नोट्स टेस्ट से पहले रिवाइज़ कर लेती थी मैं। और फ्रीक्वेंटली रिवाइज़ करना ही बायो का है क्योंकि उसमें न्यूमेरिकल पार्ट इतना नहीं होता, उसमें थ्योरी का पोर्शन होता है।
थियरिकल पोर्शन।
और फिर केमिस्ट्री में भी अलग-अलग होता है, जैसे एक फिजिकल आता है उसमें न्यूमेरिकल्स आते हैं, इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक। ऑर्गेनिक तो प्रैक्टिस से हो जाता है, पर इनऑर्गेनिक में मतलब मगअप करने वाली चीज़ें होती है, तो उसके शॉर्ट नोट्स ही बनाने पड़ते हैं उसके पास। और उसमें मैं वीकली रिवाइज करती थी उन शॉर्ट नोट्स को।
ओके।
इनऑर्गेनिक वाला पार्ट हो गया। और फिर जो फिजिकल वाला पार्ट होता है उसमें बेसिकली न्यूमेरिकल्स होते हैं, तो उसमें आपको ढूँढने पड़ेंगे क्वेश्चंस नीट पैटर्न के क्वेश्चंस, ना कि बोर्ड के क्वेश्चन। बोर्ड्स में थ्योरी वाला पार्ट आता है और नीट में ऑब्जेक्टिव टाइप आता है, तो उसको सॉल्व करना, फास्ट सॉल्व करना, क्योंकि टाइम इतना नहीं रहता, तो वो फोकस करना चाहिए।
राइट, एग्जैक्ट।
और फिजिक्स में तो हाँ, सब बोलते भी हैं कि न्यूमेरिकल बहुत टफ होते हैं और खुद को भी ऐसा लगता ही है, कई चैप्टर्स तो बहुत टफ होते हैं, पर धीरे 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 करके हो जाता प्रैक्टिस रोज करनी पड़ती है।
और यस, तो आपने मेन दो चीज़ कही कि जो थियरिकल पार्ट है उसको ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज करना और नोट्स बनाना और एंड टाइम पे वो नोट्स को रिवाइज करना। और जो न्यूमेरिकल जो पार्ट है उनमें आपने कहीं ना कहीं प्रैक्टिस और कहीं ना कहीं उसको कनेक्टेड करने का रोल ज़्यादा रखा। और ख़ास करके अगर हम देखने जाए तो केमिस्ट्री में ऑर्गेनिक जो पोर्शन है उनमें मेजोरिटी स्टूडेंट को ज़्यादा मतलब ये कॉम्बिनेशन और रिएक्शन, तो ये पूरी चीज़ याद करने के लिए आपने कोई अलग फॉर्मूला यूज़ किए थे कुछ?
याद नहीं किया था सर, समझा था। मतलब उसमें क्या होता है, एक चीज़ होती है कि किस तरीके से रिएक्शन प्रोसीड कर रही है, बस हम वो समझ जाते हैं तो हर तरीके के क्वेश्चन हमें समझ आ जाते हैं।
राइट। तो
और एनसीईआरटी, ऑर्गेनिक की एनसीईआरटी पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट होती है, एनसीईआरटी से बहुत क्वेश्चंस आते हैं ऑर्गेनिक।
मतलब हर एक प्रोसेस को अगर आप समझेंगे, हर एक रिएक्शन को, हर एक फॉर्मूला को समझेंगे कि ये कैसे वर्क कर रहा है और क्यों कर रहा है, तो शायद कहीं ना कहीं थोड़ा ट्विस्ट भी होगा तो भी आप इजीली उसका आंसर दे पाएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये रट्टेबाजी करने की चीज़ नहीं है, ये सबसे पहले एक चीज़ यहाँ से हम सीखने को ज़रूर ले सकते हैं, क्योंकि नीट में ये लेवल का स्कोर करना ये रट्टेबाजी से पॉसिबल नहीं है। आपकी अंडरस्टैंडिंग, आपके कॉन्सेप्ट कितने क्लियर है, उससे शायद ये पॉसिबल हो सकता है। नीट में जब आपने अटेम्प्ट की एग्जाम, जब 720 जब फाइनल आप नीट में थे, तो कभी कभार उनमें क्वेश्चन अटेम्प्ट करने में कंफ्यूजन भी होते, तो एग्जैक्ट आपका फॉर्मेट क्या था?
हम्म।
पहले कौन से क्वेश्चन आप अटेम्प्ट करते थे, कौन से छोड़ दिए थे, और कैसे ये पूरा अटेम्प्ट कैसे करते थे आप एग्जाम?
पहले सबसे पहले बायो अटेम्प्ट किया था, बायोलॉजी।
बायो का पोर्शन लिया था।
हाँ जी, तो उसमें मतलब यूजुअली सारे क्वेश्चंस आ गए थे मुझे, पर कुछ क्वेश्चंस थे जो नहीं आए थे, तो उनको मैंने बाद के लिए छोड़ दिया था, क्योंकि टाइम वेस्ट करना हमारे पास ऑप्शन नहीं होता, फिजिक्स में बहुत टाइम लगा पड़ता है।
राइट, यस।
फिर उसके बाद केमिस्ट्री किया था, केमिस्ट्री ईजी आया था, हो गया था एक बार में। फिर फिजिक्स किया था, फिजिक्स थोड़ा टफ था, फिजिक्स में थोड़ा बहुत कंफ्यूजन था, ऑलमोस्ट सेवन एट क्वेश्चंस मुझे नहीं आए थे फर्स्ट टाइम पे। फिर फिजिक्स में जितना आया उतना किया, फिर बायो कवर करके फिजिक्स वापस गए तो वापस आ गया।
मतलब सब्जेक्ट की अगर प्रायोरिटीज़ की बात करें तो सबसे पहले आपने बायोलॉजी लिया, उसके बाद केमिस्ट्री पोर्शन लिया, उसके बाद लास्ट में फिजिक्स आपने रखा, राइट।
हम्म। हम्म।
ऐसा कोई रूल्स नहीं है दोस्तों, लेकिन हम डिस्कस कर रहे हैं भूमिका जी के साथ कि कैसे वो सेवन फिफ्टीन तक पहुंचे। तो अगर शुरुआत में बायोलॉजी में सारे क्वेश्चन आपको नहीं आए, जो पहले आ रहे थे वो आपने पहले अटेम्प्ट किया, एक तो कैटेगरी होती है जो बिल्कुल आते ही नहीं है, मतलब देख के लगता है कि नहीं यार ये मुझे थोड़ा डाउट नहीं है पर आते ही नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
एक है डाउट वाला पोर्शन और एक है कि हंड्रेड परसेंट श्योर वाला पोर्शन।
हम्म। हम्म।
तो आपने पहले श्योर वाला पोर्शन कंप्लीट कर, जो आते ही नहीं थी उसको छोड़ दिया, और जो डाउट थे वो वो भी छोड़ दिए थे शुरुआत,
हम्म। हम्म। अ, नहीं, उनको सर्कल करके मैंने अपना ऑप्शन मार्क कर लिया था, पर उनको सर्कल कर लिया था ताकि बाद में मैं चेक कर सकूँ।
राइट। तो एक बार सब्जेक्ट के राउंड कंप्लीट करने के बाद फिर से आप बायोलॉजी पे आए,
हाँ, सारे अ, की रिवाइज भी करना पड़ेगा।
रिवाइज भी कर,
आपकी एक एक वर्ड की मिस्टेक के कारण पूरा क्वेश्चन आपका गलत हो सकता है, तो रिवाइज भी करना पड़ता है वापस।
यस रिवाइज। तो उनमें जो आपके कंफ्यूजन वाले पार्ट थे वो जब सेकंड टाइम आप राउंड लगा रहे थे तब आपने कंप्लीट किया, तब क्लियर,
हाँ, तब क्लियर हो गए थे वो मुझे। से फर्स्ट टाइम में क्या होता है, हम बहुत फास्ट पढ़ते हैं, बहुत फास्ट करने की कोशिश करते हैं, पर सेकंड टाइम में हम जब आराम से पढ़ते हैं, देख के अच्छे से समझ के करते हैं, तो वो आ जाता है।
यस राइट। और आपके तो ऐसे क्वेश्चन नहीं रहे, लेकिन ज़्यादातर स्टूडेंट के ऐसे भी पोर्शन रहते हैं कि बिल्कुल आते ही नहीं, मतलब सेकंड वाले पार्ट में कंफ्यूजन क्लियर हो गया।
हम्म।
अब मेरे पास जो आठ दस बारह पंद्रह ऐसे क्वेश्चन बचे हैं जो बिल्कुल आते ही नहीं है, मतलब मैं कुछ वहाँ पे तुक्का भी नहीं लगा सकता कि ए है या सी है।
हम्म।
तो ऐसे क्वेश्चन को आपके एक्सपीरियंस के हिसाब से आपने बहुत सारी प्रैक्टिस की है, तो क्या करना चाहिए एक स्टूडेंट?
उनको छोड़ देना चाहिए क्योंकि नेगेटिव मार्किंग होती है तो रॉन्ग करके नेगेटिव मार्किंग लेने का तो ऑप्शन नहीं है।
राइट,
आपको अगर थोड़ा भी चांस लग रहा है कि हाँ मैंने कहीं पे पढ़ा है, कहीं पे मुझे याद आ रहा है ये, तो तो फिर भी अटेम्प्ट कर लेना चाहिए।
याद
पर अगर आप एकदम आपको समझ ही नहीं आ रहा है कि नहीं अब मुझे आता ही नहीं है, तो उसको छोड़ ही देना।
है, राइट, हंड्रेड। तो दोस्तों ये अटेम्प्ट कैसे करें, ये बहुत एक स्टैंडर्डाइज पैटर्न और बहुत सारी प्रैक्टिस करने के बाद भूमिका जी ने आपके साथ शेयर की है, तो आप भी ज़रूर इस पर प्रैक्टिस करें और आप भी यही डायरेक्शन में अगर थोड़ी बहुत प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपको भी बहुत सारा बेनिफिट हो सकता है। जब बात आती है ट्वेल्थ की शुरुआत की, तो नीट एक ऐसा समुद्र है सिलेबस का कि इलेवेंथ को भी साथ में लेकर चलना, ट्वेल्थ को भी, इलेवेंथ तक तक तो स्टूडेंट कहीं अगर डे टू डे वर्क कर रहा है तो पॉसिबल है, लेकिन ट्वेल्थ में आता है तो एक ट्वेल्थ का भी डे टू डे करना है, उनमें ही टाइम कम पड़ रहा है तो साथ में इलेवेंथ को लेकर चलना, तो ये आपने कैसे मैनेज किया?
इलेवेंथ में इलेवेंथ कर लिया था, बैकलॉग नहीं छोड़ा था, इलेवेंथ में ही हो गया था।
यस,
फिर ट्वेल्थ में तो ट्वेल्थ ही किया था सर, क्योंकि इलेवेंथ साथ में करेंगे तो इतना कुछ पॉसिबल नहीं होता।
नहीं,
ट्वेल्थ फटाफट दिवाली से पहले कंप्लीट कर लिया था, ट्वेल्थ मतलब जल्दी कंप्लीट कर लिया था, उसके बाद वापस इलेवेंथ रिवाइज था साथ साथ।
ओके, राइट, हाफ पोर्शन में, राइट।
हाँ।
तो ये चीज़ है, पर ये बेनिफिट आपको तभी होगा जब इलेवेंथ आपने प्रॉपर किया होगा, प्रॉपर किया होगा, राइट।
हाँ, इलेवेंथ।
तो आप भी ये चीज़ जो इलेवेंथ में अभी students आए, न्यू एकेडमिक ईयर जो शुरू हुआ है, जो भी करे उसको आप इतना बेस्ट करें क्योंकि ट्वेल्थ पे वो आपको इतना ही हेल्प करने वाला है, आपका ट्वेल्थ का पोर्शन जब कंप्लीट होगा उसके।
जब स्टूडेंट प्रिपरेशन करने लग जाते हैं, मैंने कभी कभार देखा है बहुत सारे वीडियोस में स्टूडेंट कमेंट भी करते हैं, मेरे जब प्रोग्राम्स होते हैं उनमें भी स्टूडेंट कभी कभार ये पूछते हैं, मन तो बना लेते हैं कि नहीं यार मुझे भी, जैसे आपने मन बनाया था कि मुझे डॉक्टर बनना है, मुझे ये स्कोर तक पहुंचना है, गोल तो हर कोई स्टूडेंट क्रिएट कर लेता है, नहीं होता तो ऐसे इंटरव्यू या motivation वीडियो देख के उसके थॉट प्रोसेस से बन जाती है। लेकिन बात आती है कंसिस्टेंसी की, ये डेली एनर्जी, डेली ये motivation, ये आप कैसे मैनेज करते
सर एक्चुअली क्या होता था कि कभी-कभार थक जाते थे, कभी फ्रेंड्स बाहर जा रहे हैं तो उनके साथ बाहर जाने का मन भी करता था।
हैं? यस, राइट, यस।
पर नहीं, जब आपके स्कोर्स आपके सामने हो कि अभी एक्चुअल स्कोर हमारा क्या है और हमें कहाँ जाना है, तो वो रोज़ देख के रोज़ motivation मिलता ही रहता था कि नहीं इससे तो आगे बढ़।
और जब आप डिप्रेस होते थे, मतलब डिप्रेस इन द सेंस की ओवर थिंकिंग में, थॉट प्रोसेस में, अपने आप में सेल्फ डाउट में होना कि यार होगा नहीं होगा, होगा नहीं, अंदर एक अंदरूनी युद्ध जब चलता है, तो उस समय आपके लिए एक motivation का सोर्स क्या रहता था? आप आप कैसे बाहर आते थे वहां से?
तो हम मेरी मदर मुझे मतलब मेरी मदर सिखाती थी कि कोई बात नहीं, जो होगा अच्छा ही होगा, जो हमारे साथ होता है वो अच्छे के लिए ही होता है। तो वो धीरे-धीरे उनकी बात
ओके, राइट, राइट। तो पेरेंट्स का एक बहुत बड़ा रोल रहा ये सब, और साथ ही साथ आपके और कोई फैमिली मेंबर का सपोर्ट ये पूरी यात्रा में रहा हो, और स्पेशली अगर आप शेयर करना चाहें तो।
मेरे अंकल वो मुझे कॉल करके समझाते थे कि हो जाएगा, सब हो जाएगा, अच्छा कर रही हो, तुमने 12th में भी अच्छा किया है, तुमने 10th में भी अच्छा किया है, हो जाएगा।
राइट।
और फिर मेरे नेबर्स भी थे, वो भी मुझे बहुत
तो, तो एक ये जो एटमॉस्फेयर है वो आपको कहीं ना कहीं एक एनर्जी प्रोवाइड करते थे, फैमिली का एटमॉस्फेयर, मदर फादर अंकल और अड़ोस पड़ोस में भी एक पता रहता है कि भाई आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आपको थोड़ा बहुत एक पॉजिटिव अफर्मेशन, एक motivation, एक अच्छे सेंटेंस, अच्छे एग्जाम्पल शेयर करते हैं तो हमें एक motivation मिलता है। जब एक चीज़ आपने बीच में बहुत अच्छी शेयर की कि फ्रेंड सर्कल बाहर जा रहे हैं, पार्टी या कोई ना कोई मूवी, सीरियल, सीरीज एपिसोड, और इलेवन ट्वेल्थ के स्टूडेंट तो रिसेस के टाइम में भी कहीं ना कहीं सीरीज की बात कर रहे हैं, एपिसोड की बात कर रहे हैं, तो कभी कभार हमें लग रहा है कि यार हम कौन से अलग ग्रह में रह रहे हैं, हमें तो कुछ पता ही नहीं है, मतलब ये कहाँ क्या चल रहा है, कौन सी मूवी सुपर हिट हो गई, कौन सा नया सॉन्ग आ गया, तो ये कभी कभार लगता है। तो आप क्या करते थे? क्योंकि ये बहुत सारे स्टूडेंट को ये फील हो रहा है कि यार हमें हम मिस कर रहे हैं, हम रह जाएंगे, तो वो स्टडी को साइड में रख के थोड़े बहुत एपिसोड सीरियल सीरीज में चले जाते हैं और वहां से बाहर नहीं आते। तो आपने एक कंट्रोल रखा, आपने एक कंट्रोल किया, तो ये आप सीक्रेट अगर शेयर कर सके तो स्टूडेंट के साथ।
मैंने अपनी पूरी प्रिपरेशन के टाइम पे एक भी मूवी, एक भी सीरीज़ नहीं देखी थी, क्योंकि मेरे फ्रेंड्स भी मुझे बोलते थे कि तुमने ये देखा, ये बहुत अच्छा है, ये तो देख लो, इतनी देर का ही है।
ओ राइट, एग्जैक्ट,
पर आपके पास टाइम ही नहीं होता कि आप 3 घंटे बैठ के उसका टाइम वेस्ट कर दीजिए अपना, क्योंकि इतना कुछ पढ़ने को होता है तो वो टाइम रहता ही नहीं है। अगर आपका आप अपने ऊपर अपना बस इतना ध्यान रखें ना आप कि आपका कितना पढ़ना बाकी है और कितना क्या है, तो आपको टाइम मिलेगा ही नहीं, क्योंकि पढ़ना ही इतना बाकी रह जाता है।
बट नहीं, मतलब अपने आप का ट्रैकिंग आप अगर करते रहे कि where you are and where you want to go, ये दोनों के बीच का जो फासला है वो कहीं ना कहीं आपको सोने नहीं देगा।
हाँ।
मतलब ये मूवी सीरियल की तो बात की बात है, आपको अलार्म भी रखना नहीं पड़ेगा, उससे पहले ही आप जल्दी उठ जाएगा अर्ली मॉर्निंग। बात निकले तो मुझे याद है बहुत सारे स्टूडेंट ये पूछते हैं कि अर्ली मॉर्निंग रीडिंग बेस्ट है कि लेट नाइट का रीडिंग, तो आप कौन सा प्रीफर करते
अ, मैंने 11th में लेट नाइट तक की है पढ़ाई और 12th में मैं सुबह जल्दी उठने लग गई थी।
हैं? राइट, तो अ, मतलब दोनों आपने ट्राई कर लिया और दोनों कहीं ना कहीं रिजल्ट दे रहे हैं।
हाँ। हाँ।
तो अब आपको तो चिंता करने की दोस्तों ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि लेट नाइट में भी रिजल्ट निकलता है और अर्ली मॉर्निंग में भी आपको रिजल्ट निकलता है। एक जो रहता है कि अपनी एक बायोलॉजिकल जो क्लॉक या अ, पूरा एक मैनेज करना, स्लीप को मैनेज करना, क्योंकि एनर्जी वहीं से भी मिलती है एक पूरा, तो आप कितने घंटे की स्लीप करते थे और कैसे?
मैं सेवन सेवन आवर्स की मिनिमम करती थी क्योंकि अगर मैं वो नहीं करती थी तो मेरा दिमाग चलना ही बंद हो जाता था, क्या हो रहा है मुझे समझ ही नहीं आता।
राइट,
तो 7 आवर्स तो मैं मिनिमम रखती थी और फिर जैसे सपोज़ कभी-कभार हो जाता था कि टाइम नहीं मिलता था 5 घंटे 6 घंटे तो इट्स ओके कभी-कभार, पर रेगुलरली तो मैं 7 आवर्स की स्लीप लेती थी।
सात घंटे की आप स्लीप लेते ही, और बिफोर एग्जाम कुछ टाइमिंग कुछ कम ज़्यादा?
हाँ। नहीं, नहीं, बिफ़ोर एग्ज़ाम तो मैं इनफैक्ट ज़्यादा स्लीप लेती थी क्योंकि एग्ज़ाम में आपको अच्छे से फ़ोकस रहना है, तो उसके पहले अपना फ़ोकस नहीं खो देना।
और अ, जब आप बिफोर एग्जाम एंड टाइम में जब फास्ट प्रिपरेशन का टाइम था, तो इनमें ज़्यादा आपने paper attaimpt किए थे या revision पे ध्यान दिया था या कौन सी स्ट्रेटजी आपने अपनाई थी?
हाँ, paper attaimpt किए थे सर ज़्यादा क्योंकि revision उसी से हो जाता था। मैं रोज़ अ, ऑलमोस्ट डेढ़ महीने के लिए रोज़ 2 पेपर करती
ओके, लास्ट डेढ़ महीने में, राइट।
हाँ।
तो मतलब कहीं ना कहीं देखने जाए तो 90 प्लस पेपर आपने सॉल्व किए, 100 के आसपास।
हाँ। हुँ, हुँ।
100 पेपर सॉल्व करने की बात है दोस्तों, तो ये तभी संभव है जब आपको highly focus, highly clear, highly energetic और एक आपको पर्पस पता है। और revision एक एक चीज़ है कि आपने कॉन्सेप्ट क्लियर किए स्कूल में या सेल्फ स्टडी में आपने कॉन्सेप्ट क्लियर कर लिए, लेकिन पर्टिकुलर आपका revision का क्या टाइम टेबल रहता था और revision आप कैसे करते थे?
हुँ। स्कूल में जैसे सपोज़ जो नोट्स हमने टीचर्स ने, फैकल्टीज़ ने हमको दिए, वो नोट्स सबसे पहले आके रिवाइज़ करती थी, फिर क्वेश्चन्स करती थी, प्रैक्टिस करती थी। ज़्यादा जितने ज़्यादा क्वेश्चन करेंगे उतनी ज़्यादा प्रैक्टिस होगी, सिर्फ पढ़ने से तो नहीं होगा, क्वेश्चन्स की प्रैक्टिस तो करनी पड़ती है। तो वही करती थी मैं, क्वेश्चन्स की प्रैक्टिस ही ज़्यादा करती थी।
तो revision में सबसे बड़ा रोल जो था वो प्रैक्टिस का ही था।
हुँ।
संडे का जो दिन है उनमें ज़्यादातर आपके पास ज़्यादा टाइम रहता है एक प्रैक्टिस का, एक प्रिपरेशन का, तो संडे का आपका कोई स्पेशल आयोजन रहता था कि अ, कैसे आप उसको मैनेज?
संडे को जैसे पूरे वीक में कुछ ना कुछ तो बाकी रह ही जाता था कि ये चैप्टर छूट गया है या फिर इतना पोर्शन छूट गया है, तो वो सब संडे को कवर करती थी मैं कि संडे तक तो मेरा एटलीस्ट वीक वीक में तो कंप्लीट हो ही जाए कि मेरा वीकली चीज़ कंप्लीट हो, तो संडे को वो जो छूट जाता था वो कंप्लीट करती थी मैं संडे।
यस, ओके, मतलब एक बफर जैसा आप संडे को रखते थे। भूमिका जी, अगर आपको पूछा जाए कि 715 ये जो आपने स्कोर किया, उसके पीछे कौन सी ऐसी तीन वजह है कि आप ये स्कोर अचीव करने में सफल हुए?
सबसे पहली तो प्रैक्टिस की आप जितना प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा क्योंकि 200 क्वेश्चन होते हैं और 3 घंटे 20 मिनट ही होते हैं, तो उसमें कवर करना ही होता है।
यस,
तो वो और अ, सब नेक्स्ट चीज़ वो है कि अपने एरर्स पे ध्यान दो, अपने हर जो आप टेस्ट अटेम्प्ट कर रहे हो उसको एनालाइज़ करो कि आपने किस सब्जेक्ट में कहाँ मिस्टेक की, कौन-सा चैप्टर आपका वीक है, तो उन चैप्टर्स को रिवाइज़ करना। और तीसरी चीज़ इमोशनली स्टेबल रहना, क्योंकि अगर हम बीच में अपना motivation खो देते हैं तो फिर जर्नी नहीं कर पाते अपन कभी।
राइट। और इमोशनल जो आपने शेयर किया, कभी कभार आपको तो एक फैमिली का बहुत अच्छा सपोर्ट रहा था, पर अलग-अलग तरीके से बच्चे कहीं ना कहीं इमोशनली डिस्टर्ब होते हैं, मे बी फ्रेंड सर्कल से, स्कूल के एटमॉस्फेयर से, अपने स्कोर न आने से, फैमिली का सपोर्ट न होने से। तो उसको मैनेज करने के लिए आपने कोई अ, या तो आपके एक्सपीरियंस से आप अगर कुछ शेयर कर पाए कि कैसे इमोशनली वो मैनेज कर पाए और कैसे वो वहाँ पे टिक सके इमोशनली।
इमोशनली एक तो मैं रोज़ मंदिर जाती थी, रोज़ पूजा करती थी सुबह-सुबह, तो वो बहुत इम्पोर्टेंट होता है कि आप भगवान को बताएँ कि आपके साथ क्या बुरा हो रहा है और फ़ेथ रखना चाहिए कि सब हम अच्छा कर ही लेंगे। भगवान पे फ़ेथ रखना चाहिए, खुद पे।
तो ये दो चीज़ अ, बहुत अच्छी तरीके से बताई कि इमोशनली अपने आप को बैलेंस रखने के लिए ये दो चीज़ें, एक तो ईश्वर पे भरोसा, या तो कोई आप जिसमें भी गुरु में या ईश्वर में जहाँ पे भी आप बिलीव करते हैं वहाँ पे एक फेथ रखना, और एक अपने आप पे कि मैं कर ही लूँगा और ईश्वर मेरे साथ है, परिवार मेरे साथ है, तो ये चीज़ आपको कहीं ना कहीं पावर देती है। प्रेशर
हाँ, अ, मतलब वहाँ पे नीट का पेपर देने जाते हैं ना, उसको भी कवर करना चाहिए कि तब क्या होता है, तब अचानक से मतलब ब्लैंक हो जाते हैं, हाँ, वो सब कवर।
ब्लैंक हो जाता है, कैसे प्रेशर को मैनेज करें, राइट।
हाँ।
एक ये चीज़। और एज ए स्टूडेंट अगर आपको क्या
और हमको यूजुअली डाउट्स डाउट ये रहता था, मतलब मोस्टली मुझे तो यही रहता था कि 11th में 11th 12th में मतलब 12th चालू हो गई तो 11th भूल गए, फिर वो कवर हो जाएगी नहीं हो जाएगी तो।
दोस्तों बहुत डिटेल में हम जब डिस्कशन कर रहे हैं, फिर भी अगर आपके दिमाग में कोई भी क्वेश्चन हो रहे तो आप नीचे ज़रूर comment section में हमें पूछ सकते हैं। अलग-अलग टॉपर्स के साथ जब हम बात करते हैं तो ज़रूर से ही आपके अगर क्वेश्चन रहे होंगे तो हम टॉपर के ज़रिए आपके आंसर को पहुंचाने का प्रयास करेंगे। भूमिका जी, जब हम बात करते हैं नीट, तो कहीं ना कहीं 23-24 लाख बच्चे एग्जाम देते हैं, ऑल इंडिया में से बच्चे एक साथ प्रिपरेशन करते हैं। जब हम टेंथ में होते हैं, ट्वेल्थ में होते हैं तो बात अलग है, और ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बात अलग है। तो एग्जाम हॉल में जब जाते हैं तो एक पूरा ब्लैंक हो जाते हैं, एक प्रेशर जो रहता है, परफॉर्मेंस प्रेशर, जैसे क्रिकेटर ट्वेंटी मैच अभी चल रही है, वर्ल्ड कप जो चल रहा है, या जब एंड में हमें जीतने की बात हो, लास्ट मैच हो, फाइनल मैच, तो ये प्रेशर को कैसे हैंडल करें?
अ, प्रेशर एक तो इसलिए आ जाता है क्योंकि हमारा रिपोर्टिंग टाइम पहले का होता है। मेरा रिपोर्टिंग टाइम 3 घंटे पहले का था पेपर चालू, तो 3 घंटे आपको बस बैठे रहना है उधर, सबको देखना है, तो उससे बहुत प्रेशर बढ़ जाता है। तो उस समय में आप हेड डाउन करके फोकस कीजिए कि अ, मुझे अच्छे से करना है, मुझे सब आता है। बस यही सोचना है कि मुझे सब आता है, मुझे अच्छे से करना है। हमें दूसरों के बारे में बिल्कुल नहीं सोचना है क्योंकि वो हमको फिर नेगेटिव कर देगा कि दूसरे क्या करेंगे, दूसरों को तो इतना अच्छा आता है, वो नहीं सोचना है।
पॉजिटिव।
मुझे सब कुछ आता है, मैं अच्छा कर लूँगी, बस यही सोचना चाहिए। और पेपर के बीच में भी कई टाइम होता है कि आपको क्वेश्चन सपोज़ लगातार क्वेश्चन्स ही नहीं आ रहे, फिर आप ब्लैंक हो जा रहे हैं, तो नहीं करना है। जैसे आपको 5 क्वेश्चन सपोज़ आपने बायो से स्टार्ट किया, 5 क्वेश्चन आपको नहीं आए, तो आप बायो भी छोड़ ही सकते हैं। मैं तो ऐसा ही करती थी कि मैंने स्टार्ट किया, मुझे नहीं आया कुछ भी, तो उसके बाद का भी नहीं आना है, वो बहुत बेसिक चीज़ है।
ओके।
तो आप नेक्स्ट नेक्स्ट सब्जेक्ट पे जाइए, सब्जेक्ट स्किप कर दीजिए और फिर वापस करेंगे तो आ जाए।
ओके। राइट, मतलब जहाँ से नहीं आना शुरू हुआ उस वही वो वो पॉइंट पे छोड़ के नेक्स्ट सब्जेक्ट पे आप स्विच हो जाए।
हाँ। हाँ, जैसे 4-5 क्वेश्चन लगातार नहीं आए, तो अब तो वो बैठ ही गया दिमाग में कि मुझे तो आ ही नहीं रहा, मुझे तो आ ही नहीं रहा, आगे का फिर आना ही नहीं है। नेक्स्ट सब्जेक्ट पे जाएँगे फिर वो कवर हो जाए।
आगे का आता होगा फिर भी आपको नहीं आएगा क्योंकि वो माइंडसेट बन गया कि मुझे नहीं आता, टफ है, टफ है।
हाँ, फिर भी नहीं। हाँ। हुँ।
ओके, तो सब्जेक्ट आप स्विच कर लेते हैं और वहाँ पे अगर बैक टू बैक क्वेश्चन आते हैं, वो अगर माइंडसेट आपका बन गया तो ये भी अपने आप आए।
हो
तो दो चीज़ आपने भूमिका जी शेयर की, एक तो बिफोर एग्जाम अपने आप को सेल्फ मोटिवेट करना, सेल्फ अफर्मेशन देना, पॉजिटिव सोचना, पॉजिटिव माइंडसेट क्रिएट करना, और सेकंड चीज़ during the exam at a time of attempt जब आपको क्वेश्चन नहीं आते तो उसको आप कैसे मैनेज करें और नेक्स्ट सब्जेक्ट पे कैसे स्विच। ये दो चीज़ अगर आप करेंगे तो ये प्रेशर को आप ज़रूर हैंडल कर पाएंगे। प्रेशर एक तो एक एग्जाम की हमने बात की, बिफोर एग्जाम बहुत सारे प्रेशर हमारे ऊपर होते नहीं है, पर हम ऐसे सोच लेते कि ये हमारे ऊपर प्रेशर, जैसे कि एक फैमिली का प्रेशर, एक्सपेक्टेशन का कि हम उसकी एक्सपेक्टेशन में कहीं सही साबित हो गए कि नहीं हो गए। स्कूल को अगर हम अच्छा स्कोर कर रहे हैं, प्रैक्टिस में भी अच्छा स्कोर कर रहे हैं, तो स्कूल को भी एक उम्मीद होती है, एक एक्सपेक्टेशन होती है, परिवार को होती है। तो ये पूरी उम्मीदों का जो एक बोझ है वो हमारी पढ़ाई पे पड़ता है, तो उसको आप कैसे मैनेज
हमें उसके बारे में सोचना ही नहीं चाहिए, हमें बस अपने बारे में सोचना चाहिए कि मैं कर सकती हूँ, मुझे करना है बस।
करें? यस,
तो जब वो सोचेंगे धीरे-धीरे और सबसे पहले तो छोटे गोल बनाने चाहिए, ऐसे अचानक से शुरुआत करते ही एम्स दिल्ली का गोल बना लेंगे तो नहीं हो पाएगा।
राइट।
धीरे-धीरे छोटे-छोटे गोल बना के उनको कवर कर कर के धीरे-धीरे करना चाहिए।
भूमिका जी, ये दो साल की सफ़र में आ, कहीं ऐसा हुआ कि आपका स्कोर जब अटेम्प्ट कर रहे थे तो बहुत डाउन आया और आपने ये फिल किया, तो ये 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 सिचुएशन अगर आप शेयर कर सकें, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट के साथ ये होता है, लेकिन आप वहाँ से ऊपर गए और बहुत सारे स्टूडेंट वही रुक जाते हैं या तो वहाँ से डाउन जाते हैं, तो एग्जैक्ट वो सिचुएशन पे आपने क्या किया?
अ, मेरे साथ 12th की स्टार्टिंग में ही हो गया था, अ, टे- टेस्ट आने लगे थे, 1-2 टेस्ट में अच्छे मार्क्स आए, फिर मार्क्स गिरने लगे।
यस।
तो उसके बाद तो बहुत stress हो गया कि अब तो लगातार गिरते ही जा रहे हैं, अब क्या होगा, आगे क्या होगा?
राइट,
पर कुछ नहीं, उसमें उस समय फिर क्या करते हैं हम एक टेस्ट के बारे में सोचते हैं कि अब बेकार गया तो दूसरा भी खराब चला जाता है उसके माइंडसेट के कारण।
यस,
तो हमको हमारे एरर्स पे फोकस करना चाहिए कि मैंने क्या गलती की और अगली बार मुझे ये गलती तो नहीं करनी है, रिपीट नहीं करनी है मेरी मिस्टेक्स, वो सोचना चाहिए।
एग्जैक्ट,
और ये सोचना चाहिए कि ठीक है मिस्टेक करना हम कर सकते हैं, कोई बात नहीं, एक दो क्वेश्चन।
राइट। तो कभी कभार हो जाता है ऐसे लाइट पार्ट में रहकर भी आप वहाँ से आगे जा सकते हैं। एक चीज़ तो है दोस्तों कि जैसे भूमिका ने शेयर की कि मेरे साथ भी ऐसा हुआ, आपके साथ अगर हो रहा है तो उनमें कोई अलग आपके साथ कुछ हो रहा है ऐसा नहीं है। आप भी 715 या 720 तक पहुँच सकते हैं, लेकिन मुद्दा ये है कि ये सिचुएशन पे आप क्या सोच के आगे बढ़ते हैं, वहीं रुक जाते हैं या वहाँ से पीछे चले जाते हैं। तो ये चीज़ मैटर करते हैं। जैसे भूमिका जी ने वहाँ से अपने आप को एनालिसिस किया, अपनी मिस्टेक को आइडेंटिफाई किया और वहाँ से आगे बढ़े। ये पूरी प्रोसेस में कंपटीशन का माहौल भी बहुत मैटर करता है, तो उसके लिए आप क्या कहेंगे? एक कंपटीशन, अंदर अंदर कंपटीशन या तो अपने आप से कंपटीशन, अपने आप के खुद के रिकॉर्ड बनाना, तोड़ना, तो ये कंपटीशन का महत्व क्या रहता है?
सबसे पहले तो खुद से रहता है कि हमने जो पिछली बार मिस्टेक्स की वो तो हमको रिपीट नहीं करनी है, और जो पिछली बार स्कोर किया था उससे ट्राई करेंगे कि इस बार अच्छा ही करें, गिरे ना हम। और अगर हो जा रहा है कि नहीं हो पा रहा तो भी इतना बुरा नहीं मानना चाहिए, हमें ल-, मेहनत करती रहनी चाहिए, उससे हो जाएगा। और फिर सबके साथ भी कंपटीशन होता है आपकी क्लासमेट्स के साथ, तो एक तो हाँ वो हेल्पफुल होता है क्योंकि हम ऐसा प्रेशर नहीं लेना होता है उस समय, हम ऐसा सोच सकते हैं कि उसके इतने आ रहे हैं तो मैं भी कर सकती हूँ, मैं भी तो उसी के साथ पढ़ती हूँ। और हमको ये नहीं सोचना चाहिए कि वो तो कर रहा है मैं तो कर ही नहीं पाऊँगी, ऐसा भी नहीं सोचना चाहिए। और हमें उस समय क्या होता है अपनी रैंक आइडेंटिफाई हो जाती है कि हम इतना कर पा रहे हैं अभी और हमारी रैंक क्या बन रही है, तो उससे हमारी रैंक बढ़।
आप हर दिन एक डिसाइड कर लेते हैं कि मुझे रात को सोने से पहले इतना कंप्लीट करके सोना है, सब्जेक्ट वाइज आप टारगेट बना लेते थे कि क्या
हाँ, सब्जेक्ट वाइज की आज जितना कराया है उतना तो मुझे कंप्लीट करना ही है, उसकी प्रैक्टिस कर लेनी है क्वेश्चंस की, उसकी मॉड्यूल लगा लेनी है और एनसीईआरटी पढ़ लेनी है, वो एक बेसिक।
मतलब आज जितने भी टॉपिक अलग अलग सब्जेक्ट में जो लर्न किए हैं उसका कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेना है, उसकी नोट्स, उसकी एनसीईआरटी, उसकी पूरी तरीके से डिटेल मुझे ले ले।
हम्म।
तो उसके बाद बाकी के टाइम में आगे का पीछे का और रिवाइज करना कि इनमें ही टाइम खत्म हो जाता था।
टाइम रहता ही उसमें।
ओके, तो एक चीज़ ये निकल के आ रही है कि आप डे टू डे भी अगर कर पाए, आज जितना हुआ उतना अगर आप कंप्लीट कर पाए तो भी आप एक अच्छा स्कोर कर सकते हैं।
हम्म।
राइट दोस्तों, साथ ही साथ हम भूमिका जी के साथ ये भी डिस्कशन कर रहे हैं, revision की बात हमने बताई, नोट्स की बात बताई, एक paper attaimpt कैसे करते हैं वो भी हमने जाना। दोस्तों एंड पार्ट की ओर हम आगे बढ़ते हैं और थोड़े एक तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपको भी बहुत हेल्प करने वाले हैं, ऐसे क्वेश्चन। भूमिका जी, ये अभी तक हमने जो बात बताई, इनमें स्कोर की आइडेंटिफाई करना, इवेल्युएट करना, ये सारी चीज़ें हमने देखी, लेकिन जब एंड में आपने बताया कि मैंने डेढ़ महीने तक हर दिन दो दो पेपर सॉल्व किए, तो नाइन्टी हंड्रेड पेपर आपने अटेम्प्ट किए, प्रैक्टिस पेपर आपने सॉल्व किए, लेकिन जब एंड में पूरा सिलेबस हो जाता तो एवरेज हमारी डाउन हो जाती, क्योंकि अभी तक तो दो तीन चैप्टर, दो तीन चैप्टर तो वहाँ पे हम परफॉर्म कर लेते थे, एक कॉन्फिडेंस भी बना रहता था। लेकिन जब एक साथ आया ट्वेल्थ का सिलेबस और उससे भी आगे जब इलेवंथ और ट्वेल्थ का एक ही साथ आ गया, तो हमारी एवरेज कहीं ना कहीं डाउन हो जाती है। तो वो टाइम को कैसे मैनेज की और वो एवरेज को आप कैसे अप करते?
सबसे पहले तो जो चैप्टर्स मुझे लगते थे कि टफ है, मुझे याद नहीं रह रहे थे अच्छे से, तो उनके शॉर्ट नोट्स बना के रखती थी मैं और उसको अच्छे से रिवाइज़ करती थी। फिर बाकी चैप्टर्स तो ऑलमोस्ट आ जाते हैं आपको, जैसे जो समझने वाली चीज़ें होती है वो तो आ जाती है, जो रटने वाली होती है वही बाकी रहती है। तो उनको शॉर्ट नोट से रिवाइज़ कर सकते थे। एंड नेक्स्ट होता था कि आपको जैसे कंप्लीट सिलेबस टेस्ट चालू होता है तो अचानक से सब कुछ आ जाता है, तो ये कहाँ से आ गया, वो कहाँ से आ गया, ऐसा भी लगता है, फील होता है। तो हमको जो मिस्टेक्स कर रहे हैं हम उसको, जैसे सपोज़ एक चैप्टर में मैंने दो दो मिस्टेक कर दी, तो मुझे ये समझ आ गया कि मुझे वो चैप्टर का या तो ये टॉपिक याद नहीं है, वो पूरा चैप्टर रिवाइज करने की ज़रूरत है। तो उस चैप्टर वाइज चलना पड़ता है, फिर धीरे धीरे करके स्कोर्स बढ़।
ओके, तो कौन से टॉपिक या कौन से चैप्टर में प्रॉब्लम है वो आइडेंटिफाई करके उसको पकड़ के अगर उसको रिवाइज करे और वो प्रॉब्लम को सॉल्व करे तो बात बन सकती है और वहाँ से आप एक स्कोर को आगे ले जा सकते हैं। ये बहुत अच्छी स्ट्रेटेजी भी हो सकती है दोस्तों आपके लिए भी। भूमिका जी, जब रिजल्ट की बात आई, आपने एग्जाम दिया तो एक बेसिक तो आइडिया आ गया कि इसके आसपास का स्कोर बनेगा जब आंसर किया ही, लेकिन जब फाइनल रिजल्ट निकल के आया तो फैमिली का और आपका एक रिएक्शन और एक जो खुशी जो थी वो अगर आप शेयर कर पाए, क्योंकि कभी कभार वो शेयर करने से कई स्टूडेंट का अगर ड्रीम बन जाए तो बात बन जाए।
मतलब हमारा रिज़ल्ट की डेट तो अलग शेड्यूल थी, पर रिज़ल्ट पहले ही आ गया था, तो पता भी नहीं था।
यस,
फिर अचानक से फ़ोन आया कि रिज़ल्ट आ गया, चेक करो। तो चेक किया तो जितना स्कोर था, जितना कैलकुलेट किया था उतना था, अच्छी रैंक थी, हो जाएगा ड्रीम कॉलेज में, तो करके बहुत खुशी हुई थी। मेरे पेरेंट्स भी बहुत खुश हुए, बहुत अच्छा लगा था और फील हुआ था कि बस अब दो साल की मेहनत रंग ला गई है।
यस। और अब से आपके जो नेक्स्ट गोल, अगर वो गोल के ऊपर भी या आपके जो ड्रीम है, क्योंकि ऑलमोस्ट जब आप एम्स में जाने वाले हैं तो आगे जाकर आपका क्या गोल है, आपका क्या ड्रीम है और क्या आपने अभी सोच के रखा?
सबसे पहले तो एमबीबीएस फिनिश करके पीजी की तैयारी करनी है, पीजी करके फिर न्यूरोलॉजी डिपार्टमेंट।
तो अभी से ये गोल है M B B S, then P G, then neurology department, और आने वाले कल में, आने वाले फ्यूचर में एक सोसाइटी में हमें एक अच्छे डॉक्टर भी मिलने वाले हैं और बहुत सारे डॉक्टर हैं, ऐसे ही एक और डॉक्टर हमें मिलने वाले हैं। तो दोस्तों ये जो चीज़ है, जैसे आज हम भूमिका जी के साथ डिस्कशन कर रहे हैं, तो आने वाले कल में आप भी एक ऐसे स्कोर अचीव करके, एक ऐसी मुकाम अचीव करके, बहुत सारे अचीवमेंट प्राप्त करके आप भी अपने फैमिली को प्राउड दे सकते हैं। आप भी ये यात्रा में जुड़ के एक अच्छा रिजल्ट ला सकते हैं। तो आई होप कि आपको बहुत सारे डिस्कशन से कहीं ना कहीं क्लू मिले हैं, बहुत सारे एक्सेस मिले हैं। और स्पेशली भूमिका जी आपका धन्यवाद इसलिए क्योंकि ये टाइम पे बहुत सारे स्टूडेंट को ये ज़रूरत थी, क्योंकि जब वर्ष की शुरुआत में ये सारी चीज़ें मिल जाती है तो उसकी एक सफ़र, एक डायरेक्शन नई दिशा में चली जाती है। तो स्पेशली थैंक्स कि आपने हमारे ये प्लेटफॉर्म पे आकर बहुत सारे स्टूडेंट के साथ ये डिटेल शेयर की और आने वाले कल में और भी बहुत सारे भूमिका आपके ये बातों से सुन के कहीं ना कहीं रिजल्ट के मामले में बनने वाले हैं। तो थैंक्स टू भूमिका जी, thanks to Vashisht परिवार कि ये लेवल की प्रिपरेशन करवा के बच्चों को ये लेवल के लिए प्रिपेयर करते हैं। आप भी बहुत सारे अलग-अलग जगह पे, अलग-अलग शहर में पढ़ाई जब करते होगे तो वहाँ पे भी ऐसे बहुत सारी इंस्टीट्यूट होगी, जो भी आपको गाइडेंस मिल रहा है उसको अगर आप प्रॉपर तरीके से करेंगे तो आप भी एक अच्छा रिजल्ट ला सकेंगे। अभी भी आपके दिमाग में कोई भी डाउट्स है तो आप ज़रूर से नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें पूछ सकते हैं। जल्द मुलाकात फिर से होगी एक टॉपर्स के साथ और आपके दिमाग में चल रहे और ऐसे क्वेश्चन के आंसर देने के साथ। तो thank you, thank you very much to all of you. आपने वीडियो को एंड तक देखा। आप चैनल पे पहली बार आए तो ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, आपके दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। जल्द मिलेंगे, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।